हेलो नमस्ते, मेरा नाम प्रशांत है। सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद चैनल पर आने के लिए। और आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, Charter of 1600। आपको Charter of 1600 समझना है ना एकदम इजी और एक लाइन में यदि समझना है तो आप ऐसे समझो, मान लो ये एक चार्टर है, बेसिकली चार्टर मीन्स एक डॉक्यूमेंट है, ये एक डॉक्यूमेंट है, इस डॉक्यूमेंट से एक कंपनी का फॉर्मेशन हुआ है, उस कंपनी का नाम है East India Company. और आप यहाँ पे डेट देख रहे हो ना, मतलब 1600 में एक चार्टर इशू करा गया, इस चार्टर से एक कंपनी का फॉर्मेशन हुआ, उस कंपनी का नाम है East India Company. सिंपल एक लाइन में आपको बताना हो तो ये है Charter of 1600। तो इसको हम लोग पूरा डिटेल में पढ़ने वाले हैं Charter of 1600 को। और इसमें हम लोग पढ़ेंगे जो ये जो कंपनी का आपने फॉर्मेशन कराना है इस चार्टर से, ये चार्टर को पूरा डिटेल में तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, साथ साथ हम लोग ये पढ़ेंगे आखिर East India Company का फॉर्मेशन क्यों हुआ, कब हुआ, कैसे हुआ, कहाँ हुआ, ये सारा क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। देखो, आप जब भी हिस्ट्री पढ़ते हो ना, आप अपने मन में क्वेश्चन करो। आप जब अपने मन में क्वेश्चन पूछोगे कब, कहाँ, तो आपको पढ़ने में इजी लगेगा। जैसे मान लो कि मेरे मन में एक सवाल आ रहा है कि आखिर East India Company का फॉर्मेशन क्यों हुआ था। अब मुझे जानने का इच्छा हो रहा, हाँ भाई क्यों हुआ था, कहाँ हुआ था, कैसे हुआ था, उस टाइम पे क्वीन कौन था, इस तरह के जब आप क्वेश्चन करोगे ना, आप खुद सोचो एक East India Company, एक कंपनी इतने बड़े देश पे कैसे रूल कर लिया, ये सब जब क्वेश्चन आप करोगे ना, आपको पढ़ने में मन लगेगा। बहुत लोग मेरे से पूछते हैं सर हिस्ट्री पढ़ने में मन नहीं लगता है। आप क्वेश्चन पूछो मन में, आपको पढ़ने का मन करेगा, आपको जानने का मन करेगा। आप इंसान हो ना, आपको जानने का मन करेगा जब आप क्वेश्चन पूछोगे। तो चलो ठीक है, बहुत बात हो गया, हम लोग स्टार्ट करते हैं Charter of 1600। देखो, इसको पढ़ने से पहले आप ये चीज़ समझो, हम लोग इतना तो सारे लोग जानते हैं कि हम लोगों पे ब्रिटिश का रूल रहा, हम इंडियंस पे, इंडिया पे ब्रिटिश का रूल रहा, हम लोग ब्रिटिश के कॉलोनी थे। और आप ये भी जानते हो हम लोगों पे East India Company का भी रूल रहा। तो देखो, East India Company एक कंपनी था जिसका फॉर्मेशन 1600 में हुआ था। और ये कंपनी का आपको याद होगा बैटल ऑफ प्लासी हुआ। बैटल ऑफ प्लासी के बाद East India Company का पॉलिटिकल रोल स्टार्ट हो जाता और लगभग 100 साल तक ये कंपनी इंडिया में रूल करता है 1857 तक। कब तक भाई? 1857 तक ये कंपनी यहाँ पे रूल करता है। और 1857 में जब रिवोल्ट होता है, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस को हम लोग पढ़ते हैं, या फिर रिवोल्ट ऑफ 1857, और ये रिवोल्ट होने के बाद, ये रिवोल्ट होने के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 आता है और East India Company का रूल खत्म हो जाता है। लगभग 100 ईयर्स, समझो आप, एक कोई कंपनी है 100 साल तक इतने बड़े टेरिटरी पे, इंडिया पे रूल कर लिया। आप सोच के देखो ना कितनी बड़ी बात है, एक कंपनी पूरे इंडिया पे रूल कर लिया और लगभग 100 साल तक, और भी आगे करती यदि रिवोल्ट ऑफ 1857 नहीं होता तो। तो इस लेक्चर में हम लोग ये पढ़ने वाले हैं आखिर ये कंपनी का फॉर्मेशन क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये सब कुछ पढ़ेंगे। अच्छा, फॉर्मेशन हुआ तो कितने साल तक क्या होगा, क्या टर्म होगा, कंपोजिशन क्या होगा, कितने लोग थे जब ये कंपनी का फॉर्मेशन हुआ, तो ये सारी कुछ को पढ़ेंगे। और थोड़ा सा ओरिजिन के पीछे का कहानी भी हम लोग देखेंगे। एकदम डिटेल वीडियोज है, और आपको इस सेशन का पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल Lawyer Prashant पे जाके सर्च करके Charter of 1600 वहाँ पे आप डालना, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो देखो ये सारा कहानी 1600 से लेके 1947 तक कंप्लीट legal history मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट अपने यूट्यूब चैनल पे डाल दिया। आप जाके वहाँ पे सीधा लेक्चर या फिर आप वहाँ पे प्लेलिस्ट चेक कर लेना, एक legal history का प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, legal history of India, उसमें सारा एकदम सीक्वेंस पे वीडियोस अवेलेबल है। चलो ठीक है, हम लोग स्टार्ट करते हैं। और 1858 के बाद East India Company का रूल खत्म हो गया और क्राउन का रूल, ब्रिटिश क्राउन का रूल स्टैब्लिश हो जाता है इंडिया में, ये आपको पता। और फाइनली हम लोग को 1947 में इंडिपेंडेंस मिल जाता है। ये बैकग्राउंड है इस एक्ट का, सॉरी ये चार्टर का बैकग्राउंड है। अब हम लोग चलते हैं इस चार्टर, ये जो, ये जो चार्टर आया था 1600 में, इससे आपको पता फॉर्मेशन होता है East India Company का। तो हम लोग चलो East India Company के फॉर्मेशन में चलते हैं। देखो आपको थोड़ा सा ना स्टार्टिंग में कहानी सुनना पड़ेगा। देखो मैं आपको पहले ये कंपनी जहाँ की थी वहाँ ले चलता हूँ। ये कंपनी थी लंदन की, है ना। तो आप पहले ये लंदन देख लो कहाँ है। ये आप जो देख रहे हो ना, ये यूके है, यूनाइटेड किंगडम है, और यहाँ पे आपको ये लंदन दिख रहा होगा। चलो ठीक है, ये आपने देख लिया। और मैं जैसे, अच्छा आप एक बार बताओ, हम लोग भी यदि कोई बिजनेस करते हैं तो हम लोग क्या देखते हैं? अरे यार हाँ, मान लो हम लोगों को बिजनेस करना है तो हम लोग आपस में दोस्तों में बैठ के बात करते हैं ना, देख भाई इस, इस जगह पे ना बहुत अच्छा स्कोप है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, यहाँ पे अच्छा बिजनेस हो सकता है। तो लंदन में भी कुछ मर्चेंट बोल लो आप, कुछ एक्सप्लोरर बोल लो, ये लोग बैठ के, मर्चेंट मतलब व्यापारी, कुछ व्यापारी लोग बैठ के बात करते हैं, ट्रेडर्स लोग बैठ के बात ये करते हैं, देखो भाई ये वाला जो एरिया आप देख रहे हो, टू बी एग्जैक्ट मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला जो एरिया आप देख रहे हो, ये वाला एरिया को हम लोग बोलते हैं ईस्ट इंडीज। क्या बोलते हैं भाई? ईस्ट इंडीज। और ये वाले एरिया को बोलते हैं हम लोग वेस्ट इंडीज, ठीक है। तो ये लोग बात कर रहे थे इंग्लैंड में बैठ के व्यापारी लोग कि देखो ये जो एरिया है ना ईस्ट इंडीज वाला एरिया, इस एरिया में बहुत पोटेंशियल है, यहाँ पे यदि हम लोग बिजनेस करें तो हम लोग बहुत अच्छा पैसा प्रॉफिट यहाँ से बना सकते हैं। ऐसे ये लोग वहाँ पे बैठ के बात कर रहे हैं, जैसे हम लोग भी जनरली बात करते हैं ना, तो ऐसे ही इंग्लैंड में कुछ ट्रेडर्स कुछ मर्चेंट बैठ के यहाँ पे बात कर रहे थे। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। चलो, और ये मैं कहानी आपको कब की बता रहा हूँ, तो ये कहानी है 1599 का। 1599 का ये कहानी है। बहुत सारे लोग ग्रुप में बैठ के ये लोग बात कर रहे थे, जैसे यहाँ पे देखो बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे, ठीक है, ये बहुत सारे लोग मिलके बात कर रहे थे ऐसा कि देखो भाई ईस्ट इंडीज वाला जो एरिया मैंने आपको दिखाया ना, ये वाले एरिया में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, यहाँ पे हम लोग प्रॉफिट कर सकते हैं, यहाँ से हम लोग ट्रेड कर सकते हैं।
ठीक है, क्यों? यहाँ से कुछ लोग गए होंगे, मतलब देखो यहाँ पे तो ऑलरेडी पुर्तगीज और डच तो यहाँ पे ट्रेड कर ही रही थी 1600 से पहले, ब्रिटिश के आने से पहले यहाँ पे तो डच और पुर्तगीज लोग यहाँ पे ट्रेड तो कर ही रहे थे। तो कहीं से कहीं से उड़ के खबर गया होगा इंग्लैंड में कि देखो भैया इस एरिया में बहुत अच्छा पोटेंशियल है। जैसे यहाँ के व्यापारी को, लंदन में व्यापारी को पता चला कि यहाँ पे पोटेंशियल है, तो ये लोग बैठ के क्या किए, और यहाँ पे मैं टू बी बहुत सारे बुक में 216 और कुछ बुक में 219, 216 और 19 में कंफ्यूजन है, बट हिस्ट्री में थोड़ा सा ये हिस्ट्री में थोड़ा कंफ्यूजन रहता है, बट मैंने जितना मेरे रिसर्च में निकला मुझे ये देखने को मिला कि 216 और कुछ जगह पे 219, मतलब 216 219 लोग मिलके लंदन में जो मर्चेंट होंगे, जो नोबेल्स थे, जो कि अमीर लोग थे, वो लोग बैठ के वहाँ पे डिस्कस कर रहे थे और बात कर रहे थे। और फाइनली ये लोग क्या करते हैं, क्वीन एलिजाबेथ के पास जाते हैं, बोलते हैं कि देखो हम लोगों को इस एरिया में पोटेंशियल दिखा है। किस एरिया में भाई? इस एरिया में हम लोगों को पोटेंशियल दिखा है, हम लोग करना चाहते हैं यहाँ पे बिजनेस। तो क्वीन एलिजाबेथ के पास ये लोग जाते हैं। देखो वो रानी है, उसको तो आपको उसके पास जाओगे आपको बताना पड़ेगा सारा कुछ। और आज के टाइम में क्या होता है, आप नॉर्मली कंपनी फॉर्म कर लेते हो, उस टाइम पे ऐसा नहीं होता था। कंपनी यदि आपको बनाना है, कंपनी फॉर्म करना है, तो क्वीन एलिजाबेथ मतलब जो भी क्वीन होगा उसके पास जाके आपको डॉक्यूमेंट लेना पड़ेगा, क्वीन के पास जाना पड़ता था उस टाइम पे। तो ये लोग जाते हैं क्वीन के पास, बताते हैं कि देखो इस एरिया में पोटेंशियल है, हम लोग बिजनेस करना चाहते हैं। और ये मैं आपको थोड़ा सा 1599 की कहानी बता रहा हूँ, और टू बी एग्जैक्ट ले लो तो 22 सितंबर को ये लोग जाते हैं सबसे पहली बार क्वीन एलिजाबेथ के पास। ये जो आप देख रहे हो ना यहाँ पे इतने सारे मर्चेंट, ये लोग जाते हैं और बोलते हैं कि देखो हमारे पास थर्टी थाउजेंड, थर्टी, हाँ, थर्टी, थर्टी थाउजेंड हमारे पास पाउंड है, थर्टी थाउजेंड पाउंड है, और हम लोग एक कंपनी बना करके इस एरिया में ट्रेड करना चाहते हैं। तो क्वीन एलिजाबेथ इस बार बोलती है कि नहीं देखो भैया अभी पॉसिबल नहीं है, अब बाद में करना। फिर ये लोग दोबारा अपना अमाउंट बढ़ाते हैं, ये लोग फिर बोलते हैं अच्छा ठीक है थर्टी में नहीं होगा, चलो सिक्सटी एट करते थे हम लोग। ये लोग फिर सिक्सटी एट थाउजेंड अपना बोलते हैं कि मैम हम लोगों ने sixty eight thousand rupees invest हम लोग करने का सोच रहे हैं, हमारे पास अभी इतना पैसा है, हम लोगों ने एक दो शिप भी खरीद लिया है, लेकिन फिर भी बात नहीं बनती। ये सब मैं ऑफिशियल आपको बता रहा हूँ, आप इसको विकीपीडिया पे भी पढ़ सकते हो। तो फिर उसके बाद फाइनली, उसके बाद फिर फाइनली ये लोग दो बार, अभी जस्ट आपने देखा ना, ये लोग दो बार अनसक्सेसफुल रहते हैं। कितने बार? अनसक्सेसफुल, ठीक है, दो बार ये लोग फेल्ड हो जाते हैं। ये जो आप देख रहे हो ना 219 एल्डरमैन, बर्गेजेस, नोबेल, मर्चेंट बोल सकते हो आप, लंदन के ये लोग थे, और ये लोग फेल हो जाते हैं। क्वीन एलिजाबेथ को ये लोग सेटिस्फाइड नहीं कर पाते हैं। फाइनली ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर, देखो यहाँ पे फाइनली थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1600 को क्वीन एलिजाबेथ को ये लोग मतलब कॉन्विंस कर लेते हैं कि देखो मैम, हम लोग यहाँ पे, अ, यहाँ पे ट्रेड करना चाहते हैं और हम लोग जाना चाहते हैं ट्रेड करने के लिए। तो फिर फाइनली थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 1600 को क्वीन एलिजाबेथ एक चार्टर ग्रांट करती है। अभी जस्ट मैंने बताया था चार्टर मतलब डॉक्यूमेंट, एक डॉक्यूमेंट ग्रांट करती है और डॉक्यूमेंट ग्रांट करके East India Company का फॉर्मेशन करती है। और East India Company को, इस कंपनी को नाम क्या दिया जाता है, कॉर्पोरेशन को नाम क्या दिया जाता है भाई, governor and company of merchant of London trading into the East Indies. अब जब इसको नाम को देखोगे ना आप, यदि सिर्फ और सिर्फ आप यदि नाम को देखते हो, अब नाम में ही पूरा कंपनी आपको मिल जाएगा। देखो जब आप नाम पढ़ोगे, देखो क्या लिखा हुआ है, कंपनी ऑफ मर्चेंट, मतलब ये कंपनी किसकी है भाई, बहुत सारे मर्चेंट का कंपनी है। कहाँ का मर्चेंट, तो लंदन का मर्चेंट। देखो, और ये कंपनी बनाई क्यों गई है, तो ट्रेडिंग करने के लिए। कहाँ के लिए, तो ईस्ट इंडीज में। कहाँ पे ट्रेड करने के लिए, ईस्ट इंडीज। तो इस कंपनी के ना नाम में ही क्लियर है। और पहले स्टार्टिंग में जब ये कंपनी का फॉर्मेशन हुआ था तो इसको East India Company तभी नहीं बोलते थे, तभी बोलते थे governor and company of merchant of London trading into the East Indies. Starting में ये नाम था, लेकिन धीरे धीरे फिर इसका नाम क्या हो गया, East India Company. I hope ये आपको यहाँ तक समझ में आया हो। आप इसको ध्यान रखिए, 216, अ, आप लिख सकते हो या 219, ठीक है। ये बता देना मेंबर्स, ये लोग नोबेल्स लोग जाते हैं क्वीन एलिजाबेथ के पास, रिक्वेस्ट करते हैं और फाइनली क्वीन एलिजाबेथ एक चार्टर ग्रांट करती है जिसको रॉयल चार्टर भी बोलते हैं, और यही होता है Charter of 1600। और इस चार्टर के द्वारा, Charter of 1600 के द्वारा एक कंपनी का फॉर्मेशन होता है। इस कंपनी को क्या नाम दिया जाता है, governor and company of merchant of London trading into the East Indies, और इसी को हम लोग बोलते हैं East India Company. आपको यदि चार्टर देखना है तो आप यहाँ पे देख सकते हो। देखो मेरे पिक्चर के नीचे देखो, यहाँ पे आपको चार्टर दिख रहा होगा। ये चार्टर मुझे गूगल से मिला है, अब आप ये एक्चुअल है कि मुझे तो लग रहा है एक्चुअल है, बट आप देख लो, ऐसा ही इसी टाइप का चार्टर होता था उस टाइम पे। जो क्वीन ये लोग जो, अ, इशू करते थे चार्टर, डॉक्यूमेंट बोल सकते हो आप इसको, तो ऐसा ही होता था। अब ये जो चार्टर आप देख रहे हो, ये जो आप ये, ये आपने जो चार्टर देखा है, इसी चार्टर में ये जो आप चार्टर देख रहे हो ना, इस चार्टर में ये अब, अब, अब आप खुद सोचो ना, ये चार्टर में क्या लिखा हुआ होगा। तो इस चार्टर में ये लिखा हुआ है कि कितने लोग इस कंपनी में होंगे, है ना, और ये लोग यदि होंगे तो कितने साल के लिए होंगे, कंपनी को मैनेज कौन करेगा, कंपनी का मैनेजमेंट किसके हाथ में होगा, समझ रहे हो। और इस चीज में ये कंपनी का क्या, कंपनी कितने सालों के लिए बनेगा, कंपनी कहाँ कहाँ ट्रेड कर सकती है, ये सारी बातें इसमें लिखी हुई थी। कंपनी के पास क्या क्या पावर है। मान लो कंपनी तो बन गया East India Company, यदि ट्रेड करने जाएगी और बीच में मान लो छोटा मोटा लड़ाई हो जाता है तो क्या कंपनी खुद से अपने सर्वेंट को सजा दे सकती है नहीं दे सकती है, ये सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई थी। इतना पढ़ने के बाद हम लोग को एक चीज यहाँ पे ध्यान, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ध्यान ही रखना है, East India Company इनकॉर्पोरेटेड हो जाता है इंग्लैंड में कब, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1600 को। किसके द्वारा? ये चैटर आपने देखा ना, रॉयल चार्टर के द्वारा। ये वाला जो पॉइंट है आपको इसको ध्यान में रखना है। East India Company incorporated in England on thirty first of December 1600, ठीक है, किसके द्वारा? बाय रॉयल चार्टर, या फिर आप उसको बोल सकते हो Charter of 1600, ठीक है, बाय रॉयल चार्टर। और उस टाइम पे क्वीन कौन थी? एलिजाबेथ। I hope यहां तक क्लियर हो गया। अभी तक क्या सीन देख रहे हैं हम लोग, 1600 में थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को East India Company finally form हो चुका है लंदन में। कहां पे भाई? लंदन में। अब देखो उस टाइम पे आप आ, ये East India Company का यदि आप ऑफिस देखना चाहते हो, हेडक्वार्टर देखना चाहते हो, तो ये देखो यहाँ पे देखो, ये East India Company का हेडक्वार्टर है। अब सवाल है, East India Company तो स्टैब्लिश हो गया, अब आप अपने मन में क्वेश्चन ये करो, अपने मन आप क्वेश्चन ये करो, आखिर इसका एस्टैब्लिशमेंट क्यों हुआ था, है ना। और ये जो कंपनी है East India Company, ये जो लंदन से आएगी इंडिया में, ये जो आप यहाँ लंदन देख रहे हो, यहाँ से जो ये इंडिया में आएगी तो उसका क्या रूट होगा, तो हम लोग रूट पढ़ेंगे और East India Company का कंपोजिशन पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग इसमें टर्म देखेंगे, मान लो जो सर्वेंट है या फिर इसमें जो कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर होंगे उसका क्या कितने साल का टर्म होगा वो देखेंगे। और East India Company का जो फॉर्मेशन हुआ तो उसके पास कितना कैपिटल था, मनी, वो पढ़ेंगे। यहां तक I hope कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे मन में ये है कि सर ये East India Company का फॉर्मेशन बोल लो आप, एस्टैब्लिशमेंट क्यों हुआ था? तो इसका एस्टैब्लिशमेंट सिंपल, आपने देखा था ये लोग मर्चेंट लोग जो आपस में बात कर रहे थे किस चीज के लिए, ये लोग क्या करना चाहते थे, ये लोग ट्रेड करना चाहते थे। ये लोग क्या करना चाहते थे भाई, ये लोग ट्रेड करना चाहते थे, सिंपल। तो East India Company का जो फॉर्मेशन है किस चीज के लिए हुआ था, ट्रेड करने के लिए। आप खुद सोचो, एक कंपनी जो कि ट्रेड करने के लिए आया था पूरे इंडिया पे रूल कर लिया था। सोचो आप, सोचो सोचो, कुछ बड़ा करना पड़ेगा हम लोग को भी। और फाइनली ये इंग्लिश लोग, यहाँ पे मैंने एक लाइन लिख दिया है, ये इंडिया कब आते हैं भाई, 1601 में। बॉडी ऑफ ट्रेडिंग मर्चेंट, मतलब एक, अच्छा East India Company क्या था, ट्रेडिंग मर्चेंट का ही तो बॉडी था, है कि नहीं। खैर यहाँ पर रूट देखो, अभी मैंने आपको ईस्ट इंडीज और वेस्ट इंडीज मैंने दिखा दिया आपको। ये वाला जो एरिया आप देख रहे हो ये है ईस्ट इंडीज, ये है भाई ये वाला जो एरिया है ये है ईस्ट इंडीज, और ये वाला एरिया जो आप देख रहे हो ये है वेस्ट इंडीज, ठीक है। तो ये कंपनी का जो पर्पस था क्या था भाई? ट्रेडिंग। ट्रेडिंग कहाँ पे? ईस्ट इंडीज, ये वाले एरिया में ट्रेड करना, सिंपल। अब हम लोग देखते हैं ये कंपनी का रूट। पर्पस आपने देख लिया, एस्टैब्लिशमेंट क्यों हुआ ये आपने देख लिया। अब देखो यहाँ पे मैंने बहुत सारा खूबसूरत खूबसूरत पिक्चर लगाया, आप ये देख, ये पिक्चर से ये समझ सकते हो। यहाँ पे देखो उस टाइम पे, उस टाइम पे किस तरह का सीप होता था, और एग्जैक्टली इसी सब ऐसा ही होता था, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता था, इस टाइप करके ही सीप होता था और ऐसे करके ये लोग यहाँ पे इंडिया आते थे। देखो ये नीचे वाला जो पिक्चर देख रहे हो ना, ये सबसे परफेक्ट है। देखो बहुत मेहनत लगता है वीडियोस बनाने में, रिसर्च करने में, टेन, अ, आ, मुझे ऐसा लगता है दस बारह तेरह घंटा लगता है एक वीडियोस बनाने में। पिक्चर्स ढूंढो, अच्छा अच्छा पिक्चर्स मैं आपके लिए ढूंढता हूँ। मैं ऐसा कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आपको दे सकूँ और, और एकदम इजी लैंग्वेज में आपको बता सकूँ। इसके लिए बहुत ज़्यादा रिसर्च करना होता है, उसमें भी बहुत टाइम लगता है, फिर पीडीएफ बनाना पड़ता है, सीक्वेंस मेंटेन करना पड़ता है, तो इसमें बहुत टाइम लगता है। और आपसे बस कुछ नहीं चाहिए, एक कमेंट चाहिए। आपको सब्सक्राइब करना है मत करो, जो करना है करो आपको लाल बटन के साथ, लेकिन आप प्लीज़ एक कमेंट करो। आपका एक कमेंट से ना मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है और मैं वीडियोज़ बनाता हूँ। खैर देखो ये, ये देखो इस तरह से करके शिप होता था, इसमें ये सारे लोग आते थे और ऊपर फ्लैग होता था, ये, ये हवा का डायरेक्शन से हेल्प करता था इनको, अ, जाने में। खैर देखो ये रहा आपको यहाँ से ये आइलैंड है यूके, यहाँ से ये लोग देखो ऐसे करके चलते थे और ऐसे करके यहाँ पे ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट वाला, सब कॉन्टिनेंट समझते हो ना, हिमालय के नीचे वाला जो भी, जैसे कि आपको हो गया पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव्स, मालदीव्स, श्रीलंका, ये सारा सब इंडियन सब कॉन्टिनेंट होता है। इंडियन सब कॉन्टिनेंट में और ये सब एरिया में ये लोग जाते थे, ट्रेड करते थे, जैसे यहाँ से चलते थे, ये इनका रूट होता था। देखो कैसे ये यहाँ पे आते थे, अफ्रीका, ये देख रहे हो अफ्रीका, अफ्रीका के नीचे होते हुए ये आते थे। तो ये जो इंग्लिश शिप है जो इंग्लैंड से चलती थी, ये लोग, ये लोग आप यहाँ पे देखो सबसे पहले वेस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका इधर से होते हुए, और यहाँ पे है केप ऑफ गुड होप्स, है ना, इसको जाते हुए फिर ये इंडियन ओशियन को क्रॉस करते हुए, अच्छा मैं आपको, आपको एक बार रफली दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो ये, ये लोग यहाँ से चलते थे, यहाँ से चलते थे और ये अफ्रीका के वेस्ट होते हुए, और ये जो एरिया आप देख रहे हो जहाँ पे मेरा ये पिन है, इसको मैं बोलते हैं केप ऑफ गुड होप। यहाँ से होते हुए इंडियन ओशियन को क्रॉस करते हुए फिर इस एरिया में आके ये लोग ट्रेड करते थे। कौन लोग? East India Company. ये रूट था इनका ट्रेड करने का। चलो आपने रूट भी देख लिया।
अब मैं थोड़ा सा आपको ना East India Company के बारे में बताना चाहता हूँ कुछ फैक्ट्स। आप जो ये East India Company देख रहे हो, ये East India Company जब अपने पीक पे थी, जब अपने टाइम पे पीक पे थी, ये वाला जो एरिया आप देख रहे हो पूरा ये एरिया को, चलो मैं पेन चेंज करता हूँ आपको क्लियर हो पाएगा। ये जो पूरा वाला एरिया है, ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट पूरा को ये एक कंपनी East India Company पूरा अपने अंडर में कर ली थी। जब ये पीक पे था, वर्ल्ड का सबसे बड़ा कॉरपोरेशन, सबसे बड़ा कंपनी बोला जाता था East India Company, वर्ल्ड का सबसे बड़ा कंपनी। और East India Company जितना ब्रिटिश आर्मी के पास सोल्जर नहीं था, उसका दो गुना ज्यादा सोल्जर्स एक कंपनी, सोचो आप जैसे हमारे यहाँ रिलायंस कंपनी है ना, वैसे East India Company के पास आर्मी था, खुद का अपना आर्मी, इतना आर्मी था कि जो उनका जो ब्रिटिश जहां जहां से वो आए हैं उनके देश के पास जितना आर्मी नहीं, उसका दुगुना आर्मी हुआ करता था East India Company के पास। और सिर्फ कहां कहां पे, ये तीन, बॉम्बे, मद्रास और बंगाल, ये तीन प्रेसिडेंसी में इतना ज्यादा आर्मी था आप इनके पास, सोच सकते हो, है ना। और उस टाइम पे मिड सेवेंटीज और अर्ली एटीज में जो East India Company का पूरा वर्ल्ड का जो ट्रेड है उसको वन हैंड, सिंगल हैंडली ये आप बोल सकते हो हैंडल करते थे ये लोग, एक हाथ पूरा। देखो सिंपल सी बात है, सबसे बड़ा कंपनी है वर्ल्ड का, तो ये क्या आराम से ये ट्रेड को बैलेंस करते थे, पूरा वर्ल्ड का जो ग्लोबल ट्रेड बैलेंस करते थे, ये ग्लोबल ट्रेड बैलेंस करते थे East India Company करता था। तो आप थोड़ा सा East India Company के बारे में भी देख लीजिए। और ये जो बहुत खूबसूरत पिक्चर देख रहे हो बिल्डिंग, ये East India Company का हेडक्वार्टर था लंदन में। चलो अब हम लोग देखेंगे East India Company का मैनेजमेंट। देखो सबसे पहले कंपनी है तो सर्वेंट होगा, उसमें बहुत सारे सर्वेंट थे, है ना। तो ये आप देख सकते हो कंपनी सर्वेंट, यहाँ पे बहुत सारे आपको सर्वेंट दिखेंगे। अब ये सारे सर्वेंट को मैनेज करने का, मान लो कोई कंपनी है, अब ये इंडिया में आएगी कंपनी ट्रेड करने के लिए, तो बहुत सारे सर्वेंट होंगे, सिंपल सी बात है। और ये सारे सर्वेंट को मैनेज करने के लिए एक पर्सन होता था, उसको हम लोग बोलते थे गवर्नर। उसको क्या बोलते थे हम लोग? गवर्नर। काइंड ऑफ इन सारे सर्वेंट का हेड हो गया ये, एक तरह का ये हो गया इनका हेड। अब गवर्नर को चलाने के लिए, गवर्नर को चलाने के लिए 24 डायरेक्टर होते थे, 24 लोग होते थे, ठीक है। ये 24 लोग क्या होते थे भाई, इसको हम लोग बोलते थे कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर। क्या बोलते थे इनको हम लोग? बेसिकली 24 डायरेक्टर होते थे, ये 24 लोग, 24 डायरेक्टर होते थे। जब ये लोग एक साथ बैठते थे तो इसको हम लोग बोलते थे कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर। क्या बोलते थे इसको हम लोग भाई?
ठीक है, ये 24 लोग जब एक साथ बैठते थे तो इसको हम लोग बोलते थे कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर। सिंपल। अब ये ये गवर्नर को चलाने के लिए, ये गवर्नर को चलाने के लिए कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर होते थे। ये कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर, मान लो कि ये कंपनी इंडिया में ट्रेड कर रही है, East India Company, तो कंपनी के सर्वेंट होंगे और उसके गवर्नर होंगे, और ये लोग जहां पे कंपनी ट्रेड करेगी वहां पे होंगे। और ये जो आप डायरेक्टर देख रहे हो ना, ये डायरेक्टर ये इंग्लैंड में होते थे। ये कहाँ होते थे भाई? ये लोग इंग्लैंड में बैठते थे, ठीक है। यहां से गवर्नर के मदद से ये लोग गवर्नर के मदद से कंपनी को चलाते थे। सिंपल। यहां तक कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में बताओ। तो ये जो 24 डायरेक्टर्स होते थे, ये 24 डायरेक्टर जब एक साथ बैठते थे इसको हम लोग बोलते थे कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर। तो आप देखो तो कंपनी चला कौन रहा है, तो कंपनी को चला रहा है भाई, कंपनी को चला रहा है कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर। कंपनी को कौन चला रहा है? ये 24 कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर। अब देखो ये 24 कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर्स होते थे ना, इसको चुना जाता था। अब देखो East India Company एक कंपनी थी, आपने क्या देखा था, इसको, इस कंपनी को बनाने के लिए two hundred sixty, two hundred sixteen, two hundred sixteen लोग, मतलब ये 216 लोग अपना पैसा लगाए होंगे। मतलब ये कंपनी स्टॉक्स कंपनी है, मतलब आप इसको बोलो कि शेयर में बना है। ये जो कंपनी आप देख रहे हो East India Company, ये कंपनी क्या कोई एक पर्सन का था? नहीं, ये कंपनी को बनाया किसने था? 216 लोग। ये कंपनी को 216 लोग मिलके बनाए थे भाई। 216 लोग इसके हो गए शेयर होल्डर। क्या हो गए ये 216 लोग? चलो मैं इसको ना एक सेकंड रुक जाओ, मैं इसको रफ कर लेता हूँ, फिर ये देखने में भी सुंदर लगेगा, आपको समझ में भी आएगा। बस अभी के लिए आप इतना ध्यान रखना, 24 डायरेक्टर होते थे जो कि गवर्नर और कंपनी के सर्वेंट्स को ये लोग चलाते थे। तो कंपनी के लिए कुछ भी चेंजेस करना होगा तो कौन करेगा? चलो <clears throat> हाँ, तो ये East India Company 216 लोग मिलके बनाए, तो मतलब ये 216 लोग कौन हो गए? ये अपना शेयर है इनका। तो ये लोग क्या कहलाएंगे 216 लोग? Share holder. और ये जो 216 लोग शेयर होल्डर्स थे, ये 216 मिलके किसको चुनते थे भाई? 24 डायरेक्टर्स। किसको चुनते थे? 24 कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर। और ये 24 कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर किसको चुनते थे? गवर्नर को।
ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो कंपनी का ऑनर कौन हुआ, कंपनी का मालिक कौन हुआ? शेयर होल्डर, जिसका पैसा लगा हुआ है ऑब्वियसली वही मालिक होगा, है ना। तो ये जो शेयर होल्डर्स थे इसको हम लोग बोलते थे कोर्ट्स ऑफ प्रोप्राइटर। क्या बोलते थे इसको हम लोग? Courts of proprietor. ये जो 24 आप डायरेक्टर देख रहे हो ना, यहाँ पे पिक्चर्स में देखो 24 डायरेक्टर जो देख रहे हो, इसको रिमूव करने का पावर किसके पास होगा? प्रोप्राइटर्स के पास, शेयर होल्डर के पास। मान लो ये अच्छा काम नहीं कर रहा तो इसको ये लोग रिमूव करके किसी और को ले आएंगे। तो एनुअल बेसिस पे अब शेयर होल्डर जो, अच्छा इसको देखो, ये जो कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर है इसका जो इलेक्शन, मान लो इसको जो इलेक्ट करते थे ये प्रोप्राइटर लोग, ये एनुअल बेसिस पे होता था। यहाँ पे देखो मैंने लिख भी दिया, दिस कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर, कौन भाई? ये, ये, ये जो कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर है ये इलेक्टेड होते हैं किसके द्वारा? अभी जस्ट आपने देखा ये लोग इलेक्टेड होते हैं शेयर होल्डर के द्वारा। तो कंपनी का मालिक कौन हो गया भाई? कंपनी का मालिक हो गया शेयर होल्डर। आप इसको ध्यान रखिएगा, कंपनी के ऑनर कौन हो गए? Share holder. और शेयर होल्डर्स कलेक्टिवली क्या कहलाते हैं? Courts of proprietor. कलेक्टिवली क्या कहलाएंगे ये लोग? Courts of proprietor. Simple. देखो यहाँ पे मैंने इसको लिख भी दिया अच्छे से, आपको मन करे तो पढ़ना वीडियो को पॉज करके ना। <clears throat> देखो यहाँ पे courts of director elected by the courts of proprietor, ये हम लोग देख चुके हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर जो होंगे, कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर जो होंगे, इसका टर्म कितने साल का होगा भाई? वन ईयर का होगा। कितने साल का होगा? वन ईयर का। ये लोग जो इलेक्ट होंगे, ये लोग जो आप कोर्ट्स ऑफ डायरेक्टर देख रहे हो कितने साल के लिए? वन ईयर के लिए। अब मान लो इसका एक साल पूरा नहीं, ये जो पर्सन है इसका एक साल नहीं पूरा, लेकिन ये किसी करप्शन में है, तो यदि प्रोप्राइटर्स चाहे, ये शेयर होल्डर चाहे तो इसको रिमूव कर सकते हैं, लेकिन आपने क्या पढ़ा, इसको तो एक साल होना चाहिए। लेकिन नहीं, यदि ये कोर्ट्स ऑफ प्रोप्राइटर चाहे तो एक साल से पहले, आपके टर्म पूरा होने से पहले भी आपको रिमूव कर सकते हैं। ये पावर इसको मिला हुआ था चार्टर ऑफ 1600 से। चार्टर ऑफ 1600 से शेयर होल्डर को ये पावर मिला हुआ था। यदि courts of proprietor share holder चाहे तो आपको एक साल पूरा होने से पहले भी आपको रिमूव कर सकते हैं। अब जो मान लो किसी को रिमूव कर दिया गया तो सीट खाली हो जाएगा ना, सीट खाली होगा तो उसके जगह पे नए पर्सन को इलेक्ट करके आप वैकेंसी को फिल कर दो, सिंपल है। मान लो कि एक पर्सन था ये, ठीक है, इसको सिक्स मंथ इसने कंपनी में छह मंथ इसने, ओ सॉरी ईयर लिख दिया मैंने, मान लो ये छह मंथ कंपनी में काम करता है, ठीक है, सिक्स मंथ ये काम किया और इसको प्रोप्राइटर लोग निकाल देते हैं, ठीक है, प्रोप्राइटर लोग मान लो इसको निकाल देते हैं, तो उस केस में जो छह मंथ के लिए सीट खाली रह गया ना, तो कोर्ट्स ऑफ प्रोप्राइटर के पास ये पावर था कि छह मंथ के लिए किसी और को ये लोग इलेक्ट कर सकते थे। और देखो यदि आपको समझ में आ रहा है, आपको यदि अच्छा लग रहा है तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, यही बोलना होता है और क्या। चलो ठीक है, नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम विजिट कीजिए, किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो आप मुझे यहाँ पे पूछ सकते हो। चलो, कंपनी जब बना था इसका कैपिटल कितना था, तो इसका था seventy five thousand three hundred seventy three, seventy five thousand three hundred seventy three pound इस कंपनी का, East India Company का कैपिटल था, ठीक है। अब देखो यदि आप इसको तोड़ोगे तो आपको ये निकल के आएगा cost of ship, cost of material and cost of item, इतना इतना इतना। अब हम लोग देखने वाले हैं provision of the charter of 1600। देखो ये जो चार्टर था, इस चार्टर में क्या क्या प्रोविजन था हम लोग ये देखेंगे। देखो सबसे पहला प्रोविजन ये था कि देखो कंपनी East India Company, देखो सबसे पहला प्रोविजन ये था East India Company को बनाया गया था कितने साल के लिए, कितने ड्यूरेशन के लिए, तो 15 ईयर के लिए, 15 साल के लिए। और ये बोला गया था यदि आपका, अच्छा हम लोग भी कंपनी बनाते हैं यदि प्रॉफिटेबल नहीं होता तो क्या करते हैं, बंद कर देते हैं। तो सेम चीज यहां भी था, कंपनी बनाया गया था 15 साल के लिए और यदि कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं दिखेगा, कंपनी यदि प्रॉफिटेबल नहीं दिखेगा तो दो, दो साल का नोटिस देके कंपनी को बंद किया जा सकता है, रिवोक किया जा सकता है। सिंपल है, ध्यान रखना। कंपनी बनाया गया था कितने साल के लिए, 15 साल के लिए, और यदि कंपनी प्रॉफिट नहीं देती है, प्रॉफिटेबल नहीं दिखता कंपनी, तो 2 साल का नोटिस देना पड़ेगा। ऐसे नहीं गए आज बंद कर दिए कंपनी, नहीं भैया, आपको 2 साल पहले नोटिस देना पड़ेगा। 2 साल का आप पहले नोटिस दे दो और कंपनी को फिर आप रिवोक कर सकते हो। ये पहला प्रोविजन था। किसमें, ये जो चार्टर आया था Charter of 1600, जिससे फॉर्मेशन होती है East India Company का, उसी चार्टर में ये भी प्रोविजन था। यदि भैया तुम प्रॉफिट नहीं कमाओगे ईस्ट इंडीज में जो तुम ट्रेड करने के लिए गए हो, तुमको 2 साल पहले का नोटिस दे करके बंद कर दिया जाएगा। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट प्रोविजन ये था सिक्सटीन, Charter of 1600 का कि कंपनी को, East India Company को मोनोपोली मिल जाता है। मतलब मोनोपोली मतलब ये हुआ, अब देखो यहाँ पे मैप, हाँ चलो देखो, मोनोपोली का मतलब ये हुआ, देखो ये, ये आप देख रहे हो यहाँ पे आपको दिखेगा इंग्लैंड है ना, और ये वाले रीजन में, ठीक है, कहाँ कहाँ पे भी जस्ट मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, ट्रेडिंग राइट्स मिल जाता है, ट्रेडिंग राइट्स मिल जाता है East India Company को कहाँ कहाँ पे देखो आप। सबसे पहला ये चार्टर एक्सक्लूसिव ट्रेडिंग राइट्स दे देता है इस रीजन में, एशिया और अफ्रीका वाले रीजन में। किस रीजन में भाई? एशिया, देखो ये हो गया एशिया और ये हो गया अफ्रीका, ये दोनों रीजन में East India Company सिर्फ ट्रेड कर सकते हैं। इंग्लैंड का सिर्फ एक कंपनी ट्रेड कर सकता है, वो कौन सा? देखो इंग्लैंड में तो बहुत सारे कंपनी होगा उस टाइम भी, लेकिन ट्रेड कौन सा कंपनी कर सकता है इस एरिया में, तो वो है East India Company. कौन सा कंपनी भाई? East India Company. I hope यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं हो कि आपको ये समझ में आ गया। इंग्लैंड की एक कंपनी थी East India Company, उसको ट्रेडिंग राइट्स मिल जाता है, एक्सक्लूसिव ट्रेडिंग राइट्स, मतलब इसके अलावा ये चार्टर अलाउ करता है ऐसा, इस कंपनी के अलावा, East India Company के अलावा कोई और कंपनी यहाँ पे ट्रेड नहीं कर सकती। कोई डच कंपनी कर सकती है, स्पेन की कंपनी कर सकती है, ठीक है, लेकिन इंग्लैंड का कोई और कंपनी यहाँ पे, ये जो इंग्लैंड आप देख रहे हो, इंग्लैंड का कोई और कंपनी यहाँ पे ट्रेड नहीं कर सकती है। देखो यहाँ पे जब आप पढ़ोगे ना, no British subject was permitted to carry out trade, कहाँ पे? विद इन दिस एरिया। कौन कौन सा देखो, eastward of Cape of, देखो ईस्टवर्ड, देखो नॉर्थ साउथ ईस्ट, मतलब इधर वाला एरिया पे, इधर वाला एरिया में, मतलब यहाँ पे क्या है, अभी जस्ट आपने क्या पढ़ा था, Cape of, Cape of Good Hope, आपने देखा ना यहाँ पे केप ऑफ गुड होप है, और इसके ईस्ट में, इसके ईस्ट में, ईस्ट वर्ड में सिर्फ कौन ट्रेड कर सकता है? East India Company, कोई और कंपनी नहीं कर सकता। कहां तक? स्ट्रेट ऑफ मैगलन तक। इधर से इधर जाओगे, यहाँ पे आगे आपको इधर मिलेगा पैसिफिक ओशियन, और यहाँ मिल जाएगा आपको स्ट्रेट ऑफ मैगलेन। देखो ये तो गोल है ना, गोल है ना, तो इधर से जब आप चलोगे तो आपकी गाड़ी इधर से आएगी, है ना, तो इस रीजन तक आप यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ मैगलेन है, तो यहाँ तक इधर से कहानी स्टार्ट होगी, इधर तक। अब ये जो बीच वाला एरिया है ना, यहाँ पे कोई और कंपनी भी, देखो जहाँ पे भी मैं कलर कर देता हूँ, ठीक है ना, ये वाले रीजन पे कोई और इस East India Company के अलावा कंपनी ट्रेड कर सकती है, लेकिन अभी जब मैं पेन चेंज करूंगा तब देखना आप, इधर वाले ये रीजन में केप ऑफ गुड होप के ईस्ट वार्ड में ये वाले रीजन में सिर्फ और सिर्फ एक कंपनी ट्रेड कर सकती है, और वो कौन सा कंपनी है भाई? East India Company. यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। और यदि इस एरिया में East India Company के अलावा यदि कोई कंपनी ट्रेड करेगा तो उस कंपनी का जो भी शिप्स होगा, जो भी कार्गोज होगा, उसको सीज कर लिया जाएगा, ठीक है, आप इसको ध्यान रखिएगा।
और इसमें चार्टर में ये बोला गया कि East India Company का जो अफेयर है वो मैनेज किस तरह से होगा, डेमोक्रेटिक मैनर्स में, ठीक है। चलो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे वही लिखा हुआ है, any traders without licence from the company were liable to, वही चीज है, यदि कोई कंपनी इस यहाँ पे इंग्लैंड में बिना लाइसेंस लिए हुए इस रीजन में, देखो जहाँ मेरा रेड पेन चल रहा है ना, इस रीजन में यदि वो ट्रेड करेगी तो उसका जो शिप होगा, जो भी कार्गोज होगा, वो सीज कर लिया जाएगा। ये सारा प्रोविजन था। और यदि आपको लेक्चर समझ में आ रहा है और आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो, बहुत लोग मुझे सपोर्ट करते हैं फ़ोन पे, गूगल पे पे, आप जितना भी अमाउंट करना चाहते हो आप मुझे यहाँ पे डोनेट कर सकते हो। देखो यदि कंपनी बना है, कंपनी यहाँ पे ट्रेड करेगी तो उसमें सर्वेंट होंगे, उनके बीच में लड़ाई भी होगी, होगी ना, सिंपल सी बात है। और ये कंपनी कहाँ की, East India Company, मान लो इंग्लैंड, ये कंपनी है इंग्लैंड की, ठीक है, और ये काम कहाँ कर रही है, मान लो इंडिया में। तो यहाँ पे जो सर्वेंट होंगे इंडिया में, इनके बीच में आपस में लड़ाई उड़ाई तो होगा ना, लड़ाई उड़ाई तो हो सकता है। तो क्या अब मान लो इनके बीच में लड़ाई हो गया तो क्या सुनवाई के लिए कहाँ जाएंगे लोग, इंग्लैंड जाएंगे, इतना दूर जाएंगे जी नहीं ना। तो क्या करा गया, East India Company को कुछ कानून बनाने का पावर दे दिया गया। लॉ मेकिंग पावर को ही हम लोग बोलते हैं लेजिस्लेटिव पावर। तो ये चार्टर एक्ट ऑफ 1600 ला करके East India Company को, East India Company को कुछ, कुछ कानून बनाने का पावर, ठीक है, कुछ कानून बनाने का पावर दे दिया गया, उसी को हम बोलते हैं लेजिस्लेटिव पावर। तो Charter of 1600 जो है कुछ लेजिस्लेटिव पावर दिया East India Company को, तो क्या-क्या पावर दिया है हम लोग वो देखेंगे यहाँ पे, है ना। तो सबसे पहला, अच्छा ये देखो, फर्स्ट टाइम, पहली बार, कब तक की बात कर रहा हूं मैं, 1600 तक, जब तक ये चार्टर आया तब तक, इसकी बात की बात नहीं कर रहा हूं मैं, इससे पहले की बात कर रहा हूं। 1600 तक ये पहला ऐसा नॉन गवर्नमेंटल बॉडी था, नॉन गवर्नमेंटल बॉडी जिसको ये पावर मिला था कि आप कानून बना सकते हो। और इस टाइम तक किसी और गवर्नमेंटल, नॉन गवर्नमेंटल बॉडी को ये ऑथराइज नहीं था, ये पावर नहीं था। तो सबसे पहली बार 1600 तक की मैं बात कर रहा हूँ, East India Company को लेजिस्लेटिव पावर मिला था, सबसे पहला नॉन गवर्नमेंटल बॉडीज जिसको कि कानून बनाने का पावर मिला था। और किसके द्वारा मिला था, तो Charter of 1600, आप इसको बोल सकते हो royal charter of 1600 भी। अब देखते हैं कि East India Company को तो लेजिस्लेटिव पावर मिल गया है, तो भाई कानून बनाने का जो पावर मिला है तो किस चीज का, ऐसा है कि ये लोग फांसी की सजा दे सकते थे? नहीं, ये लोग सिर्फ सिंपल इंप्रिजमेंट दे सकते थे। आप पनिशमेंट पढ़े होगे IPC में, तो कैसा पनिशमेंट दे सकते थे ये लोग? सिंपल इंप्रिजमेंट, और कुछ फाइन लगा सकते हैं, स्ट्रोक्स और कुछ फिजिकल पनिशमेंट भी ये लोग दे सकते थे, ताकि कंपनी में discipline, law and order maintain रहे। देखो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए कुछ लेजिस्लेटिव पावर दे दिया गया East India Company को कि देखो भैया यदि आप छोटा मोटा कुछ क्राइम व्राइम होता है तो उस केस में आप सिंपल इंप्रिजमेंट दे दो, फाइन दे दो, कुछ फिजिकल पनिशमेंट दे दो, ताकि लॉ एंड ऑर्डर कंपनी में, East India Company में मेंटेन रहे। लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए कुछ लेजिस्लेटिव पावर दिया गया East India Company को। यहां तक क्लियर है। और कुछ चीज, कुछ लिमिटेशन भी लगाया गया कि देखो East India Company तुम मर्डर वाले केस में, है ना, डेकोटीज वाले केस में, ये सब वाले केस में आप लॉज नहीं बना सकते हो। आप कुछ अनरीजनेबल नहीं बना दोगे, आपको जो लॉ बनाओगे वो जस्टिफाइबल होना चाहिए और रीजनेबल होना चाहिए। और कुछ आप ऐसा लॉ नहीं बना दो जो कि पार्लियामेंट्री लॉ, मतलब इंग्लैंड का जो लॉ है उसके इनकंसिस्टेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। और ब्रिटिश एम्पायर को बोलो, ब्रिटिश का कस्टम उसके अगेंस्ट नहीं होना चाहिए। और यदि कोई फंडामेंटल लॉ है तो उसको East India Company चेंज नहीं कर सकती है, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये कुछ लेजिस्लेटिव पावर था, इससे ऊपर आपने देखा, ये कुछ लेजिस्लेटिव पावर था, इससे ऊपर आपने देखा कुछ प्रोविजन आपने देख लिया East India Company का। उससे पहले हम लोग देखे थे East India Company का फॉर्मेशन कैसे हुआ और कुछ हम लोग अच्छी अच्छी बातें, कुछ इंपॉर्टेंट बातें हम लोग पढ़े। उसके बाद फिर हम लोग पढ़े थे, अरे यार चलो, यदि आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिए, कमेंट से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, है ना। आप कमेंट करते हो तो बहुत अच्छा लगता है। और आपको यदि नोट्स चाहिए, अभी जितना मैंने पढ़ाया इसका नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम विजिट करो। ये देखो टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे Lawyer Prashant लिखना, आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा और जाकर आप वहाँ से नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। बहुत ईजिली जितना भी मैंने पढ़ा है वो नोट्स आपको मिल जाएगा और पूरा legal history का नोट्स वहाँ से मिल जाएगा आपको। मैंने पूरा legal history वहाँ पे कंप्लीट करा दिया है। और नेक्स्ट टॉपिक आपको पढ़ना है तो आप प्लेलिस्ट विजिट करो legal history का और आपको पूरा मिल जाएगा। और यहाँ तक भी देखने के लिए थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद आपने यहाँ तक देखा है। और यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। Thank you so much for watching this video.